हेलो बच्चा पार्टी, क्या हाल चाल, कैसे हो आप सारे के सारे बच्चे। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Physicsman के ऊपर। और ये जो video है इसको एक तरीके से आप कह सकते हो कि शुरुआत है हमारे नए सेशन की, यानी कि अगर आप neet 2025 और जेई 2025 की तैयारी करना चाहते हो मेरे साथ में, हमारे इस चैनल के साथ में, so this is the first video. तो video को आपको शुरू से लेके आखिरी तक देखना है। video अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर करना है। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि video के आखिरी में बहुत सारे सरप्राइजेस जो आने वाले हैं हमारे इस चैनल के ऊपर, जो रिवील करने वाला हूं मैं बिफोर फिफ्थ मई, उसके एक झलक आपको दिखाई देगी, ठीक है। तो आ, उसके लिए आपको ज़रूरी है कि इस video को आप शुरुआत से लेके आखिरी तक ज़रूर देखें, राइट। तो video में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं हमारे neet 2025 की कंप्लीट roadmap की, यानी कि अभी हम शुरुआत कर रहे हैं जीरो से, ठीक है, और हमें पहुंचना है 700 प्लस तक, ताकि हम अच्छे मेडिकल कॉलेज के अंदर दाखिला ले सकें, राइट। तो सर ये पूरी की पूरी जो जर्नी है, इस जर्नी के अंदर कौन-कौन से मुख्य पड़ाव आने वाले हैं, अगर वो आप हमें बता देंगे तो हमारी ये जो जर्नी है वो बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगी, राइट। तो यही काम मैं करने वाला हूँ इस video के अंदर। जर्नी आपकी भले ही कैसी भी हो, लेकिन पांच स्टेशन ऐसे हैं जहां से आपको गुजरना पड़ेगा ही पड़ेगा। कौन-कौन से पांच स्टेशन होने वाले हैं वो मैं आपको बताऊंगा इस video के अंदर। ध्यान से सुनना, नोट डाउन कर लेना और फिर इन चीजों को बहुत अच्छे से फॉलो करना साल भर, राइट। दूसरी चीज, आपने वो कहावत सुनी होगी कि जब आप किसी शत्रु से लड़ने जा रहे हो तो उसको पहले अच्छे से जान लो, उसकी कमियां क्या है, उसकी खासियत क्या है, राइट, उसकी रणनीति जो है उसको अच्छे से जान लो आप, राइट। तो उससे क्या होगा कि आप युद्ध के अंदर अपने शत्रु को बड़ी आसानी से परास्त कर पाओगे। तो आ, हम भी एक तरीके का युद्ध ही तो लड़ रहे हैं, और शत्रु कौन है हमारा, neet का एग्जाम। तो पहले उस neet के एग्जाम को अच्छे से जान तो लें। तो फिफ्थ मई से पहले पहले मैं बहुत सारे बहुत उपयोगी वीडियोस आप लोगों के लिए बनाने वाला हूं, जो कि neet की रणनीति को आपके दिमाग के अंदर बहुत बेहतरीन तरीके से बिठाने का काम करेंगे और जिससे साल भर आपको मदद मिलती रहेगी। तो for that stay tuned on this channel, right. तो ये जो जर्नी है जीरो से लेके 700 प्लस तक की, इसके अंदर आने वाले पांच मुख्य पड़ाव कौन से हैं वो मैं आपको फटाफट से बता देता हूं। तो सबसे पहला जो पड़ाव है वो ये है कि आपको किसी ना किसी तरीके की ऑनलाइन या ऑफलाइन कोचिंग की आवश्यकता पड़ेगी ही पड़ेगी। देखो, जब पहले सिर्फ ऑफलाइन कोचिंग हुआ करती थी तो मैं बच्चों को मोटिवेट करता था कि कोचिंग की आवश्यकता नहीं है, आप सेल्फ भी प्रिपेयर कर सकते हो, आप अपने किसी गुरु की गाइडेंस के अंदर भी खुद से प्रिपरेशन कर सकते हो, क्योंकि हर किसी के पास में ऑफलाइन कोचिंग को ज्वाइन करने की आर्थिक व्यवस्था नहीं होती, राइट। लेकिन अब ऑनलाइन माध्यम उपलब्ध है, बहुत सारे उपलब्ध है और काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल भी है। तो आपको एक पड़ाव जो है वो ज़रूर पार करना है कि आपको किसी ना किसी ऑफलाइन या ऑनलाइन माध्यम की सहायता ज़रूर लेनी है और बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। आपको रैंडमली प्रिपरेशन नहीं करनी, आपको किसी की गाइडेंस में ही प्रिपरेशन करनी है, ध्यान रखना। जैसे आप लोग हमारी इस चैनल के ऊपर मेरी गाइडेंस के अंदर प्रिपरेशन कर सकते हो, बहुत सारे बच्चों ने करी है और बहुत सारे बच्चों को अच्छा रिजल्ट भी मिला है, राइट। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको पहला पड़ाव है कि आपको या तो किसी ऑनलाइन या फिर किसी ऑफलाइन कोचिंग प्रोग्राम को ज्वाइन करना पड़ेगा। या तो किसी ऑनलाइन या किसी ऑफलाइन कोचिंग प्रोग्राम को ज्वाइन करना पड़ेगा, ठीक है। अब ऑफलाइन तो अपने आप में बहुत बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है, राइट। हालांकि उसकी बहुत सारी कमियां भी हैं, लेकिन क्योंकि हम यहाँ पर आपको ऑनलाइन पढ़ाने वाले हैं तो ऑनलाइन के अंदर आपको ये ध्यान में रखना है कि आपको ऐसा ऑनलाइन बैच ज्वाइन करना है जिसमें ऑफलाइन की पूरी फील हो, जिसमें ऑफलाइन की पूरी फील हो। ये चीज आपको बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, ध्यान रखना, ठीक है। यानी कि सर जैसे हम जब ऑफलाइन बैच के अंदर एनरोल होते हैं तो बहुत सिस्टमेटिक मैनर के अंदर हमारी क्लासेस चलती है, प्रॉपर शेड्यूल के अकॉर्डिंग हमारी क्लासेस चलती है, इंटरेक्शन बहुत ज़्यादा होता है टीचर के साथ में, ठीक है। और कहीं ना कहीं रेगुलर फीडबैक हमें मिलता रहता है, टीचर को हमारे बारे में मिलता रहता है, जिससे बहुत मज़ेदार तरीके से हमारी जर्नी जो है वो कंप्लीट हो जाती है और हम बड़ी आसानी से अपने टारगेट को अचीव कर लेते हैं। तो हम कोशिश करेंगे कि हमारी जो ऑनलाइन व्यवस्थाएं हैं वो इस प्रकार की हो कि उनमें ऑफलाइन की कमी किसी भी बच्चे को फील ना हो। इनफैक्ट ऑफलाइन की जो कमियां हैं उनको ऑनलाइन माध्यम के द्वारा हम लोग दूर करने का प्रयास करेंगे। तो ये पहला पड़ाव है, ठीक है, कि आपको किसी ना किसी ऑनलाइन या ऑफलाइन गाइडेंस की जरूरत पड़ने वाली है और आपको इसका सही और बेहतरीन ढंग से चुनाव करना है, राइट। अब जो दूसरा पड़ाव है वो है कि मान लो आपने किसी ऑफलाइन या ऑनलाइन गाइडेंस का चयन कर लिया, ठीक है, चूज कर लिया, राइट। अब आपको पूरी शिद्दत के साथ में, ठीक है, ठीक है, कंप्लीट डेडिकेशन के साथ में, कंप्लीट डेडिकेशन के साथ में ऑन योर टीचर्स, बच्चे क्या करते हैं, और आजकल ये बहुत ज़्यादा होने लगा है कि बच्चे ऑनलाइन माध्यम से जब पढ़ाई करते हैं ना तो बहुत ज़्यादा कंपैरिजन के अंदर उलझ जाते हैं। बेटा हर टीचर बेहतरीन है और हर टीचर का अपना बच्चों को गाइड करने का तरीका अलग-अलग होता है, और वो जब आप पूरे तरीके से फॉलो करोगे ना तो हमेशा आपको पॉजिटिव रिजल्ट देगा, हमेशा, ये मैं गारंटी दे रहा हूं आपको, राइट। तो जो आपने एक बार चुनाव कर लिया उसके ऊपर फिर आपको पूरा का पूरा विश्वास होना चाहिए, पूरा का पूरा डेडिकेशन होना चाहिए। आपको हर एक बात जो है अपने टीचर की माननी है और उसको पूरे दिल से, पूरे दिल से फॉलो करना है पूरे साल भर। जहां पर आप भटक गए वहां पर आप लटक गए, ये ध्यान रख लेना। जहां पर आपने अपने टीचर की बात को नजरअंदाज कर दिया, उसको कंपेयर करने लग गए किसी अन्य टीचर से, तो इसका मतलब ये है कि आप दो नावों पर सवारी करना स्टार्ट कर चुके हो और आप अजय देवगन तो हो नहीं कि दो बाइक पर बड़ी आसानी से सवारी कर ले। रोहित शेट्टी की मूवीज के अंदर दो बाइक्स पे सवारी करोगे तो बाइक्स दूर जाएंगी और आपकी टांगें, इमेजिन कर लो क्या होने वाला है, राइट। तो ये चीज आप लोगों को ध्यान में रखनी है, कंप्लीट डेडिकेशन रिक्वायर्ड होना चाहिए। ये सेकंड पड़ाव है बेटा, ये बहुत मुश्किल चीज होती है, ध्यान रखना, ठीक है। फिर तीसरी चीज, अब देखो इसमें है ना रेगुलर फीडबैक सेशन बहुत ज्यादा जरूरी होता है कि आपको है ना प्रॉपर, प्रॉपर शेड्यूल, प्रॉपर शेड्यूल के अकॉर्डिंग, प्रॉपर अनुशासन में रहते हुए पढ़ाई करनी है पूरे साल भर, ठीक है। प्रॉपर शेड्यूल, प्रॉपर अनुशासन में आपको पढ़ाई करनी है भाई। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पड़ाव रहने वाला है। आप जोश जोश में पढ़ाई स्टार्ट तो करते हो बट बहुत जल्दी वो जोश खत्म हो जाता है, तो आपको ना बहुत ज्यादा जोश में कोई काम नहीं करना, ठीक है। दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे, पांच घंटे, जो भी आपकी श्रद्धा है, अपना एक प्रॉपर शेड्यूल बनाओ और उस शेड्यूल के अंदर पूरे अनुशासन में रहते हुए आपको साल भर अपनी पढ़ाई करनी है। ये तीसरा इंपॉर्टेंट पड़ाव रहने वाला है जो कि आपको अपने टारगेट तक पहुंचाने में काफी ज्यादा मदद करेगा, राइट। जो चौथा पड़ाव है, जो चौथा पड़ाव है फोर्थ, वो है सिलेबस कंप्लीशन। अब ध्यान रखना बेटा, जब आप NEET की तैयारी कर रहे होते हो, जब आप जेईई मेंस की तैयारी कर रहे होते हो, ठीक है, तो आपका जो सिलेबस है, ठीक है, उसमें आ, Class 11th भी शामिल होती है, और उसमें Class 11th भी शामिल होती है, राइट। तो ये पूरा का पूरा सिलेबस जो है ना वो आपका ऑन टाइम कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है। और ऑन टाइम का मतलब है बाय जनवरी, जनवरी तक आपका पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाना चाहिए। अगर मान लो आपने जिस प्लेटफॉर्म को ज्वाइन किया है, आपको लगे कि यार ये प्लेटफॉर्म हमारा जनवरी तक सिलेबस कंप्लीट नहीं करवा पा रहा, तो आप अपनी सेल्फ स्टडी की मदद से या किसी भी तरीके से साम दाम दंड भेद, सबसे ज़्यादा ज़रूरी तो ये है कि आप जिस भी ऑनलाइन या ऑफलाइन प्लेटफॉर्म का चयन कर रहे हो वहां पर रिस्पेक्टफुली अपनी बात रखो। आपको अगर कोई भी कमी लगती है, आपको लगता है कि हाँ यार एक प्रॉपर शेड्यूल फॉलो नहीं किया जा रहा, तो आप अपनी बात रखो और बाध्य करो अपने टीचर्स को एक शेड्यूल के अंदर पढ़ाने में और टाइम पर सिलेबस कंप्लीट करने में। बाध्य करो आप उनको, और आप कर सकते हो, बच्चे चाहें तो ये काम कर सकते हैं, राइट। और जो पांचवा और सबसे इंपॉर्टेंट पड़ाव होने वाला है वो है आपका रेगुलर टेस्ट, या फिर इसको आप कह सकते हो रेगुलर फीडबैक सेशन, ठीक है। तो आपको रेगुलर टेस्ट देने हैं और इससे आपको मिलता रहेगा रेगुलर फीडबैक। अब ये जो फीडबैक सेशंस हैं, ठीक है, ये आपको बताते रहेंगे कि आपके अंदर समय-समय पर कौन-कौन सी कमियां उजागर हो रही है और उनको आप कैसे दूर कर सकते हो, राइट। तो ये पांच पड़ाव रहने वाले हैं, ठीक है। तो ये फाइव स्टेशंस हैं आपके, ठीक है। ये पांच मुख्य पड़ाव है आपके जिनको आपको पार करना है, ठीक है। आपको एक बेहतरीन ऑनलाइन या ऑफलाइन कोचिंग का चयन करना है, जिसका भी आपने चयन किया है फिर उसके ऊपर कंप्लीट फेथ और कंप्लीट डेडिकेशन बनाए रखते हुए आपको साल भर पढ़ाई करनी है। आपको प्रॉपर शेड्यूल फॉलो करना है, प्रॉपर अनुशासन में रहते हुए आपको पढ़ाई करनी है। आपको किसी भी तरीके से ट्राई करना है कि आपका जो सिलेबस है वो बाय जनवरी, जनवरी तक आपका सिलेबस जो है वो कंप्लीट हो जाए, ठीक है। और आपको रेगुलरली टेस्ट देते रहना है, रेगुलरली अपना फीडबैक टीचर तक पहुंचाते रहना है और टीचर का जो फीडबैक है, ठीक है, मतलब अपना फीडबैक टीचर तक कि आप टीचर के बारे में क्या सोचते हो, टीचर स्लो पढ़ा रहा है तो पहुंचाओ अपनी बात की सर थोड़ा फास्ट पढ़ाओ, टीचर फास्ट पढ़ा रहा है समझ में नहीं आ रहा तो पहुंचाओ अपनी बात की थोड़ा स्लो पढ़ाओ, राइट। तो ये रेगुलर फीडबैक जो है, ये टू वे जो कम्युनिकेशन है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और ये आप लोगों को साल भर अपने टीचर के साथ में करते रहना है ताकि आप लोग समय समय पर अपनी कमियों को इम्प्रूव करते चले जाओ और काफ़ी अच्छे मार्क्स हासिल करते हुए NEET के एग्जाम के अंदर सेलेक्ट हो जाओ, राइट। तो ये पांच पड़ाव अगर आपने पार कर लिया ना बेटा, तो फिर आपको NEET के अंदर सेलेक्ट होने से कोई भी नहीं रोक सकता, राइट। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो आप लाइक और शेयर जरूर कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना।
अब मैं बात कर लेता हूँ थोड़ा सा किस चीज़ के बारे में। मैंने आपको इंतज़ार करने के लिए कहा था, क्योंकि लास्ट ईयर सबसे ज़्यादा शिकायत बच्चों ने क्या करी थी कि सर आपने लेट अपनी वेबसाइट बनाई, आपने लेट अपना बैच लॉन्च किया, हम ऑलरेडी किसी एडटेक कंपनी के बैच के अंदर फंस चुके थे और लास्ट ईयर तो बहुत सारे बच्चे फंसे हैं, संकल्प में भी और भारत में भी, राइट। ठीक है, तो आ, बहुत सारे बच्चों की ये शिकायत थी कि सर आपके यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक सब्जेक्ट आप पढ़ा रहे हो, ठीक है, बाकी सब्जेक्ट्स का क्या होगा, कोई आपके ही जैसा पढ़ाने वाला टीचर मिल जाए बाकी सब्जेक्ट्स के अंदर तो मजा आ जाए, राइट। तो ये सारी की सारी चीजें मैं आने वाले वीडियोस के अंदर रिवील करूंगा कि इस बार इस बार मैंने अपना सब कुछ दांव पर लगा दिया है। जब मैं भी अपने आप से ये उम्मीद करने लगा था कि यार अब तो मुझे हार मान लेनी चाहिए, ठीक है, और सब कुछ छोड़ छाड़ के, ठीक है, एक सीधी सादी नौकरी ज्वाइन कर लेनी चाहिए, फिर मेरे दिमाग में आया कि नहीं यार, अगर मैं हार मान गया तो मैं बच्चों को कैसे लड़ना सिखाऊंगा। तो एक बार, एक आखिरी बार सब कुछ दांव पर लगाया जाए, क्योंकि मेरे साथ जो बच्चे पढ़ रहे हैं वो भी तो अपना सब कुछ दांव पर लगाकर पढ़ाई कर रहे हैं। तो आ, मज़ा आएगा इस जर्नी के अंदर और बहुत सारे सरप्राइजेस बिफोर फिफ्थ में मैं रिवील करने वाला हूँ। So stay tuned for that on this channel. मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए tata bye bye, see you all in next class. जय हिंद।